नमस्कार दोस्तों, हमारे सनातन धर्म में ऐसी बहुत सी पूजाएं होती हैं जब हम नौ ग्रह के लिए नौ अनाज का प्रयोग करते हैं। ऐसे में मैंने अक्सर देखा है कि लोग नौ अनाज में मटर भी रख लेते हैं। सूखी मटर अनाज नहीं है, वो आपने जो है वो सब्जी को सुखा लिया है। आइए आज जानते हैं कि नौ ग्रह के लिए हम कौन से नौ अनाज प्रयोग में लाएं जिससे हमारी पूजा सफल हो। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले चंद्र के लिए हमें चावल का प्रयोग करना चाहिए या फिर ज्वार का। चावल वैसे लोग ज्यादातर लेते हैं, लेकिन चावल खंडित नहीं होना चाहिए। मंगल के लिए हमें लाल मसूर की दाल का प्रयोग करना चाहिए, पर खंडित नहीं होनी चाहिए। बुध के लिए हमें बाजरा ले सकते हैं या फिर हरी खड़ी मूंग ले सकते हैं। गुरु के लिए सूखा मक्का लेना चाहिए, चने की दाल खंडित नहीं लेनी चाहिए। शुक्र के लिए हमें सफेद तिल का प्रयोग करना चाहिए। शनि के लिए काले चने का या काली उड़द का प्रयोग कर सकते हैं। सूर्य के लिए गेहूं का या जौ का प्रयोग कर सकते हैं। राहु के लिए हमें काली उड़द लेना चाहिए और केतु के लिए हमें काले तिल या काली उड़द ले सकते हैं। इस तरह से हमें अपने अनाजों का चयन करना चाहिए ताकि जो हम पूजा करें वो पूजा हमारी सफल जाए। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। एक लाइक जरूर कीजिएगा, यदि समझ में आए तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय shree Krishna.